नमस्कार, astro tak में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं प्रवीण मिश्र। आइए जानते हैं आपका सितंबर का महीना कैसा बीतेगा। सितंबर का महीना पर्व और त्योहारों से परिपूर्ण है। बहुत सारे पर्व और त्यौहार सितंबर के महीने में हैं। तो सबसे पहले आपको बता देते हैं कौन-कौन से त्यौहार हैं, फिर आपका राशिफल बताएंगे कि कैसा बीतेगा आपका ये महीना किस राशि वालों का। तो देखिए, 6 सितंबर को हरतालिका तीज है और वाराह जयंती भी 6 सितंबर शुक्रवार को ही है। इसके बाद गणेश चतुर्थी है 7 सितंबर को और 7 सितंबर शनिवार से ही गणेश उत्सव का कार्यक्रम शुरू हो जाएगा, जो चलेगा अनंत चतुर्दशी तक। अनंत चतुर्दशी होगी 17 सितंबर को। उसके बीच में भी कुछ पर्व पड़ेंगे, जैसे 8 सितंबर रविवार के दिन ऋषि पंचमी है। कुछ इलाकों में ऋषि पंचमी का पर्व बहुत महत्वपूर्ण माना जाता है, लोग बड़े धूमधाम से मनाते हैं। राधा अष्टमी इस बार रहेगी 11 सितंबर को और 14 सितंबर को परिवर्तनी एकादशी है। 15 सितंबर को बावन जयंती है और 16 सितंबर को जो है भगवान सूर्य कन्या राशि में प्रवेश कर जाएंगे, मतलब कन्या संक्रांति जो है 16 सितंबर को है। विश्वकर्मा पूजा भी 16 सितंबर के दिन होगी, सोमवार का दिन होगा। और हमने आपको पहले ही बताया कि 17 सितंबर को अनंत चतुर्दशी का पर्व है और इसी दिन से जो है पूर्णिमा का श्राद्ध शुरू हो जाएगा। पूर्णिमा का श्राद्ध हम अनंत चतुर्दशी के दिन करेंगे। 18 सितंबर से पितृपक्ष की शुरुआत हो जाएगी और प्रतिपदा का श्राद्ध जो है 18 सितंबर को होगा। और 19 सितंबर को अश्विन मास जो है कि, कि प्रारंभ का समय होगा 19 सितंबर से। जो कालाष्टमी है, मासिक कालाष्टमी है, वो 24 सितंबर को होगी। नवमी का श्राद्ध, नवमी का श्राद्ध जो है इस बार 25 सितंबर को होगा और इंदिरा एकादशी 28 सितंबर को होगी। 29 सितंबर को जो द्वादशी का श्राद्ध है वो होगा और 30 सितंबर को त्रयोदशी का श्राद्ध होगा। उस दिन मासिक शिवरात्रि भी रहेगी। तो ये तो त्योहारों की लिस्ट हो गई, कौन-कौन से पर्व त्योहार इस, इसमें किस तिथि को पढ़ेंगे, किस दिन पढ़ेंगे, हमने आपको बताया। जो ग्रहों का गोचर है वो भी बता देते हैं। एक गोचर हमने आपको बता दिया कि कन्या राशि में सूर्य प्रवेश कर जाएंगे 16 सितंबर को। इसका समय होगा शाम को सात बजकर तिरालीस मिनट में। और बुध सिंह राशि में प्रवेश कर चुके हैं पहले से ही और 15 सितंबर को बुध पूर्व दिशा में अस्त हो जाएंगे शाम को। बुध का उदय होगा अब 20 अक्टूबर को और बुध कन्या राशि में प्रवेश करेंगे 23 सितंबर को। शुक्र तुला राशि में प्रवेश करेंगे 18 सितंबर को दोपहर के समय। तो ये तो ग्रहों का गोचर हो गया, कौन-कौन से ग्रह <clears throat> इस महीने में राशि बदलेंगे। अब आइए जानते हैं कि ग्रहों के गोचर का क्या प्रभाव पड़ेगा हमारी राशियों पर। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं मेष राशि की। मेष राशि वालों के लिए ये जो महीना है सितंबर का महीना, बहुत अच्छा बीतेगा। आपके कार्य क्षेत्र में जो रुकावटें आ रही थी वो दूर होंगी। घर परिवार वालों से जो मनभेद था, मतभेद था, वो मतभेद समाप्त करने का मौका होगा। आप इस महीने के पर्व त्योहार बिल्कुल प्रेम से मनाइए, घर वालों के साथ मिलकर मनाइए, तो आप देखेंगे बहुत लाभ होगा, घर में पॉजिटिविटी और फैलेगी। प्रोफेशन से संबंधित यदि कोई डिसीजन लेना चाहते हैं मेष राशि वाले तो आप ले सकते हैं। कोशिश करिए कि 15 से 16 सितंबर तक अपने फैसले कर लें, उसके बाद उचित नहीं होगा। 15 से 16 सितंबर तक का समय है कोई महत्वपूर्ण डिसीजन लेने के लिए। मेष राशि वालों के लिए सलाह ये है कि सितंबर के महीने में कोशिश करें कि कुछ नया सीखने का प्रयास करें, अपने करियर से रिलेटेड, अपने फील्ड से रिलेटेड या जिसमें आपकी रुचि हो, कोई नई चीज़ सीखने की कोशिश करें। उससे आप देखेंगे आपको बहुत फ़ायदा होगा। इस पूरे महीने आपको भगवान शिव का पूजन करना है, भोलेनाथ का पूजन करिए, भोलेनाथ की कृपा से आपके काम सफल होंगे। और पूरे महीने आपके लिए शुभ रंग रहेगा क्रीम कलर। अब बात वृष राशि की। वृष राशि वाले अपने मन में किसी भी तरह के नेगेटिव भाव को ना बढ़ने दें। इस पूरे महीने में आपको धैर्य से काम करना होगा, कार्यों में जल्दबाजी दिखाना उचित नहीं होगा। और 18 सितंबर को आपकी जो राशि का स्वामी शुक्र है वो अपनी ही राशि तुला राशि में आ जाएगा। शुक्र की दो राशियां हैं, वृष राशि और तुला राशि, तो तुला राशि में प्रवेश कर जाएगा। 18 सितंबर के पहले आपको ध्यान रखना है, अपने खर्चों को काबू में रखना है, खर्च आपके बजट के बाहर ना जाने पाए, इसका ध्यान रखिए। और लंबी दूरी की यात्रा से बचें। स्वास्थ्य के मामले में लापरवाही बिल्कुल ना करें वृष राशि वाले। बाकी समय आपके लिए ठीक है, घर परिवार से सपोर्ट मिलेगा, जो आपकी समस्याएं चली आ रही थी उन्हें हल करने में आप कामयाब होंगे। पूरे महीने शुभ रंग रहेगा आपके लिए पिंक कलर और उपाय प्रतिदिन माँ दुर्गा की आरती करें।
बारी आ गई अब मिथुन राशि की। मिथुन राशि वालों के लिए ये पूरा महीना अपने कार्यों को व्यवस्थित रूप से करने वाला होगा। किसी भी काम में जल्दबाजी दिखाना, किसी भी चीज़ को बदलने की कोशिश करना, इन चीज़ों से बचना है, धैर्य रखना है। खासकर प्रोफेशन के मामले में क्विक डिसीजन लेने से बचना है। थोड़ा खुद को टाइम दीजिए, डिसीजन लेने से पहले थोड़ा सा ज़्यादा विचार करें, एक आध दिन टाल दें तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। घर परिवार वालों की सलाह को अपने बड़े फैसलों में मिथुन राशि वाले अवश्य शामिल करें। तेईस सितंबर को बुध कन्या राशि में प्रवेश करेंगे तो तेईस सितंबर तक आपको ध्यान रखना है, एग्रेशन से बचना है। बुध आपकी राशि का स्वामी है तो गुस्सा आपके काम बिगाड़ सकता है, तो ध्यान रखिए तेईस सितंबर तक क्रोध से बचिए। खान पान का अपने ख्याल रखें, स्वास्थ्य के मामले में लापरवाही न करें। अगर कोई दवाई ले रहे हैं तो समय पर अवश्य लेते रहें। शुभ रंग रहेगा इस पूरे महीने आपके लिए केसरिया और उपाय प्रतिदिन भगवान गणेश की पूजा आरती करें तो आपके लिए बहुत लाभदायक होगा। बारी आ गई अब कर्क राशि की। कर्क राशि वालों के लिए ये महीना आपके भाग्य को बढ़ाने वाला होगा। बस नेगेटिविटी से बचना है, ऐसे लोगों से दूर रहना है जो हमेशा नेगेटिव बात करते हैं, ऐसे लोगों से दूरी बना करके रखेंगे तो अच्छा रहेगा। अपने काम से काम मतलब रखें, अपने काम पर ध्यान दें। फाइनेंस से संबंधित रिलेटेड जो काम है, फाइनेंस से जुड़े हुए जो काम है, उनको समय पर निपटाने की कोशिश करें। बहुत ज़्यादा उधार लेन देन से बचेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। स्वास्थ्य के लिहाज से यह समय आपके लिए अनुकूल होगा। कोई महत्वपूर्ण डिसीजन लेना है तो पंद्रह तारीख, पंद्रह सितंबर के पहले पहले कर लें तो अच्छा होगा। शुभ रंग रहेगा आपके लिए इस पूरे महीने सफ़ेद और उपाय प्रतिदिन भगवान शिव को जल अर्पित करें। बारी आ गई अब सिंह राशि की। सिंह राशि वालों की धन की स्थिति में सुधार होगा। सितंबर का महीना धन के लिहाज से अच्छा है। कार्यक्षेत्र में आपकी क्षमता, आपकी मेहनत रंग लाएगी और आपके अधूरे काम पूरे होंगे। घर परिवार वालों से कुछ बातों को लेकर के अनबन हो सकती है, मतभेद हो सकती है, ईगो प्रॉब्लम हो सकती है, लेकिन अब अगर आप धैर्य रखेंगे, समझदारी से उसे सुलझाने का प्रयास करेंगे तो महीने के अंत में, खास करके 20 दिसंबर से 20 सितंबर से 30 सितंबर के बीच में प्रॉब्लम हल हो जाएगी। लंबी दूरी की यात्रा से बचें और लोगों से उलझने से बचें, ये आपके लिए विशेष सलाह है। शुभ रंग रहेगा आपके लिए हल्का लाल और उपाय प्रतिदिन आप भगवान सूर्य को जल दें और जो है भगवान गणेश की आरती करें। बारी आ गई अब कन्या राशि की।
कन्या राशि वाले इस महीने में अपने खर्चों को कंट्रोल करें। लग्जरी प्रोडक्ट में धन खर्च करते समय अपने बजट का ख्याल रखें। स्वास्थ्य के मामले में बिल्कुल लापरवाही ना करें और कन्या राशि वाले ध्यान रखें, सरकार से संबंधित जो आपके कार्य हैं वो महीने के आखिरी पाँच छः दिनों में बनेंगे। खासकर तेईस सितंबर से जब बुध कन्या राशि में प्रवेश कर जाएंगे तो आपके काम बनेंगे तेईस सितंबर से तीस सितंबर के बीच में। अनजान लोगों पर भरोसा करना, उनके भरोसे कोई काम छोड़ना आपके लिए नुकसानदायक हो सकता है, इसलिए इस बात का ख्याल रखिएगा। शुभ रंग रहेगा इस पूरे महीने आपके लिए हल्का पीला और उपाय प्रतिदिन भगवान गणेश की पूजा करें, गणेश जी को दूब की माला चढ़ाएं तो आपके लिए अच्छा होगा। बारी आ गई अब तुला राशि की। तुला राशि वालों को भाग्य का सपोर्ट मिलेगा पंद्रह सितंबर के बाद से। कोई महत्वपूर्ण डिसीजन अगर आप लेना चाहते हैं तो अभी इस महीने रुक जाइए। अभी इस महीने जो काम आप कर रहे हैं वो करते रहिए। खासकर करियर से संबंधित डिसीजन लेना है तो आप अगले महीने लेंगे तो अच्छा रहेगा, इस महीने टाल दें तो बहुत ठीक रहेगा। आपके जो काम रुके पड़े हैं वो पंद्रह सितंबर के बाद से बनने शुरू होंगे, जब भाग्य का सपोर्ट आपको मिलने लगेगा। अपनी वाणी पर नियंत्रण रखें, मधुर भाषा का प्रयोग करें और अपने काम में जो है फिट रहिए, किसी भी काम को लेट मत करिए, अपनी तरफ से देरी ना होने दें, इसका बहुत ख्याल रखेंगे। स्वास्थ्य के लिहाज से अनुकूल समय है, सेहत में आपके सुधार होगा, यदि तबीयत खराब थी तो ठीक हो जाएगी। और कोशिश करें कि लंबी दूरी की यात्रा अभी इस महीने ना करें। शुभ रंग रहेगा आपके लिए क्रीम कलर और उपाय प्रतिदिन आप भगवान शिव और माता पार्वती का पूजन करें तो आपके लिए बहुत लाभदायक होगा। बारी आ गई अब वृश्चिक राशि की। वृश्चिक राशि वालों को कार्यक्षेत्र में इस महीने सफलता मिलेगी। खास करके करियर से संबंधित जो काम है उन पर आप अपना ध्यान बढ़ा दीजिए, उन पर अपनी मेहनत बढ़ा दीजिए, आपको अच्छी सफलता की प्राप्ति होगी। वृश्चिक राशि वाले अपने फाइनेंस से रिलेटेड मैटर सबके साथ शेयर ना करें, जिनके साथ बहुत ज़रूरी हो उन्हीं के साथ शेयर करें। और घर परिवार के लोगों को और समय दें, उनके साथ और वक्त बिताएं तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। यात्रा से इस महीने आपको लाभ होगा, तो अगर किसी अपने प्रोफेशनल काम से जाना चाहते हैं, किसी टूर में जाना चाहते हैं तो आप जा सकते हैं। शुभ रंग रहेगा आपके लिए हल्का लाल और उपाय प्रतिदिन हनुमान चालीसा का पाठ करें। बारी आ गई अब धनु राशि की। धनु राशि वालों के लिए ये सितंबर का महीना धार्मिक कार्यों में समय लगाने वाला होगा। आप जो भी काम करते हैं अपने प्रोफेशन से रिलेटेड काम तो करते रहिए, लेकिन धर्म कर्म में भी समय लगाइए। गणेश उत्सव के दौरान गणेश जी की पूजा करें, श्राद्ध के दौरान श्राद्ध करें, तर्पण करें अपने पूर्वजों का, तो उससे आपके आने वाले समय में जो है बहुत आपको लाभ होगा। थोड़ा सा समय पूजा पाठ के लिए अवश्य निकालिएगा। घर परिवार वालों से किसी बात को लेकर मतभेद न होने पाए, इसका धनु राशि वालों को विशेष ख्याल रखना होगा। आपकी आर्थिक स्थिति में इस महीने सुधार होगा। ध्यान रखें, अपने खर्चों को बजट के बाहर ना जाने दें। शुभ रंग रहेगा आपके लिए पीला और उपाय प्रतिदिन भगवान गणेश की पूजा करें। बारी आ गई अब मकर राशि की। मकर राशि वालों को इस महीने धन लाभ के अवसर प्राप्त होंगे। कार्यक्षेत्र में आपकी स्थिति में सुधार होगा। मकर राशि वाले कोशिश करें कि जो सरकार से संबंधित कार्य हैं उन्हें पहले पंद्रह दिनों में अवश्य पूरा करने का प्रयास करें, अपनी तरफ से पूरी कोशिश करें। इस महीने यात्रा से लाभ के योग भी आपके लिए बन रहे हैं। शुभ रंग रहेगा आपके लिए आसमानी और उपाय आप पूरे इस महीने में आप ध्यान रखें, गणेश उत्सव के दौरान गणेश जी की पूजा करनी है और जब श्राद्ध का समय होगा तो अपने पूर्वजों का तर्पण अवश्य करना है। बारी आ गई अब कुंभ राशि की। कुंभ राशि वालों को घर परिवार से अच्छा सपोर्ट मिलेगा। आपके अधूरे काम पूरे करने में आपको अपने सीनियर से मदद मिलेगी। प्रोफेशन से संबंधित जो काम आपके अधूरे पड़े उन्हें अवश्य पूरा करिए, निपटाइए। समय आपके लिए अनुकूल है। भाग्य का साथ भी इस महीने आपको प्राप्त होगा। अगर कोई प्रॉपर्टी से संबंधित डिसीजन लेना चाहते हैं तो 15 सितंबर के पहले पहले ले लें, आपके लिए अच्छा रहेगा। उसके बाद रुकने की सलाह है। कुंभ राशि वाले ध्यान रखें स्वास्थ्य के मामले में, अपना खान पान ठीक रखें, कोई दवाई ले रहे हैं तो समय पर लेते रहें। शुभ रंग रहेगा आपके लिए सफ़ेद और उपाय आप गणेश उत्सव के दौरान प्रतिदिन भगवान गणेश को दूब की माला अवश्य अर्पित करें। बारी आ गई अब मीन राशि की। मीन राशि वालों को इस महीने भाग्य का सपोर्ट प्राप्त होगा। आप एक्टिव होकर के काम करिए, कार्यक्षेत्र में सफलता मिलेगी। करियर पर ध्यान देने का समय है, ज़्यादा वक्त करियर में लगाना होगा ताकि आप अपने प्रोफेशन को और अच्छे तरीके से निखार सकें।
स्वभाव में क्रोध लाना, ईगो लाना उचित नहीं होगा। कोई महत्वपूर्ण डिसीजन लेना चाहते हैं तो आप जो है 20 सितंबर के पहले पहले कर लें तो अच्छा रहेगा। इस महीने लंबी दूरी की यात्रा से बचें। शुभ रंग रहेगा आपके लिए पीला और उपाय गणेश उत्सव के दौरान भगवान गणेश को बेसन के लड्डू या मोदक का भोग लगाएं और गरीबों को प्रसाद बांटें। तो इस महीने के राशिफल को अब यहीं समाप्त करते हैं। भगवान गणेश सब पर कृपा करें, सबकी मनोकामनाओं को पूर्ण करें, ऐसा हम भगवान गणेश से प्रार्थना करते हैं। आप सब भी प्रार्थना करिए और गणेश उत्सव अपने घर परिवार वालों के साथ अवश्य मनाइए। बोलिए जय गणेश देवा।
Astro Tak ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए astro tak ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलॉजर से।